t20worldcup 2024 में ना खेलने के तमाम कयासों के बावजूद रोहित और विराट क्रिकेट के इस सबसे छोटे फॉर्मेट में लौट आए हैं। जी हां, अफगानिस्तान के खिलाफ टी20 सीरीज में ये दोनों दिग्गज मैदान में आपको नजर आने वाले हैं। इसी के साथ ही ये भी साफ हो गया है कि bcci इन दोनों खिलाड़ियों को t20world cup में देखना चाहता है और इसलिए साल भर से ज्यादा लंबे ब्रेक के बाद इनकी टी20 स्क्वाड में वापसी हो गई है। रोहित और विराट का तो t20world cup खेलना अब लगभग तय है, लेकिन अब केएल राहुल को लेकर कई तरह के सवाल खड़े हो रहे हैं। रोहित विराट की वापसी से केएल के लिए अब टीम में जगह बनाना थोड़ा सा मुश्किल नजर आ रहा है। हम इसलिए ऐसा कह रहे हैं क्योंकि टीम इंडिया में वर्तमान में युवा खिलाड़ी लाजवाब प्रदर्शन कर रहे हैं। यशस्वी, तिलक और रिंकू सिंह ने टी20 इंटरनेशनल में बैक टू बैक अच्छी पारियां खेली हैं। फिर सूर्य कुमार यादव हो और हार्दिक पांड्या हो, ऐसे खिलाड़ियों की भी जगह तय है। ऋतुराज गायकवाड़ और शुभमन गिल भी ताल ठोक रहे हैं। ऐसे में केएल राहुल की टी20 टीम में वापसी होगी या नहीं, ये बहुत बड़ा सवाल है। दरअसल इंग्लैंड टेस्ट सीरीज को देखते हुए कहा गया है कि राहुल को रेस्ट दिया जाएगा। उनके लिए अभी टी20 के लिए दरवाजे पूरी तरह से बंद लेकिन नहीं हुए हैं। फिलहाल तो उन्हें इंग्लैंड सीरीज को देखते हुए आराम दिया गया है। वो दक्षिण अफ्रीका के खिलाफ वनडे और टेस्ट सीरीज का हिस्सा रहे हैं और बल्लेबाजी और विकेट कीपिंग के साथ उन्हें वनडे में कप्तानी का भार भी ढोया। ऐसे में जो चयन करता है, यानी कि जो चूज करते हैं, उन्होंने इंग्लैंड के खिलाफ 5 टेस्ट मैचों की लंबी सीरीज को देखते हुए उन्हें आराम देने का फैसला लिया है। हालांकि ये चर्चा है कि केएल राहुल कई मौकों पर टी20 क्रिकेट में बेहद धीमी बल्लेबाजी करते देखे गए हैं और उनकी तुलना में भारत के पास बेहतर विकल्प है। ऐसे में केएल की टी20 इंटरनेशनल में वापसी असंभव है। ये बात कुछ हद तक सही भी प्रतीत होती है क्योंकि केएल राहुल टेस्ट और वनडे के लाजवाब खिलाड़ी हैं, लेकिन टी20 इंटरनेशनल में उनका हालिया रिकॉर्ड थोड़ा सा औसत है। लेकिन फैंस के लिए सबसे बड़ी खुशखबरी ये है कि रोहित और viratkohli जो हैं वो टी20 में खेलने जा रहे हैं।